दुनिया कोरोना वायरस से बुरी तरीके से ग्रसित है। तमाम देशों में इतने सारे मरीज होने के बाद और इतनी मौतें होने के बाद भी अब भी कोरोना वायरस के नए नए सिम्टम्स निकल कर सामने आ रहे हैं, जो चौंका देने वाले होते हैं। हाल ही में कुछ रिपोर्ट्स के मुताबिक कोरोना वायरस से ग्रसित होने वाले अधिकांश लोग जो अब ठीक हो चुके हैं, उनके फेफड़ों को ज़बरदस्त नुकसान पहुंचा है। वहीं कुछ लोगों की रिपोर्ट फिर से पॉजिटिव आने के बाद उन्हें क्वारंटाइन भी किया गया है। चाइना का वुहान शहर, जहां से कोरोना वायरस फैला था, वहां के एक प्रमुख अस्पताल से ठीक हुए कोरोना पेशेंट के नमूने लिए गए और इनकी जांच की गई। जांच में चौंकाने वाली जानकारी सामने निकल कर आई। लिए गए नमूनों में से 90 प्रतिशत मरीजों के फेफड़ों को नुकसान पहुंचने की बात सामने आई है, जबकि 5 प्रतिशत मरीज दोबारा संक्रमित पाए गए हैं। आपको बता दें, वुहान विश्वविद्यालय के Zhongnan Hospital की देखभाल इकाई के निदेशक पेंग झियोंग के नेतृत्व में एक दल अप्रैल माह से ठीक हो चुके मरीजों के स्वास्थ्य की फिर से जांच कर रहा है। इस जांच में शामिल मरीजों की उम्र लगभग उनसाठ साल है और जांच के पहले चरण में ये पता चला है कि 90 प्रतिशत मरीजों के फेफड़े खराब स्थिति में हैं। इन मरीजों पर कई तरह के टेस्ट किए गए, जिनमें से एक टेस्ट टहलना भी था। इस दौरान ये देखा गया कि बीमारी से ठीक हुए लोग छः मिनट की अवधि में बस 400 मीटर ही चल पाए थे, जबकि जो लोग स्वस्थ हैं वो 500 मीटर की दूरी तय कर सकते थे। ये भी देखा गया कि छुट्टी मिलने के बाद और ठीक होने के बाद भी तीन महीने तक कुछ मरीजों को ऑक्सीजन मशीन की ज़रूरत पड़ी। नतीजे में ये भी सामने आया कि कोरोना वायरस के खिलाफ बनी एंटीबॉडीज़ अब मरीजों में नहीं है। नहीं कुछ मरीज पॉजिटिव पाए गए, जिसके बाद उन्हें फिर से क्वारंटाइन किया गया। डॉक्टर्स का कहना है कि जब भी कोई वायरस शरीर पर आक्रमण करता है तो इम्यूनिटी सिस्टम द्वारा एक रोग प्रतिरोधक एंटीबॉडीज़ बनाई जाती है, जो कुछ मरीजों में अब नहीं है। इसका मतलब ये है कि लोग फिर से कोरोना वायरस से संक्रमित हो गए हैं। सभी जानते हैं कि कोरोना वायरस सबसे पहले वुहान में ही सामने आया था और इसकी वजह से अधिकांश लोग डिप्रेशन में हैं। लोग अब तक काम पर नहीं लौटे हैं और कुछ मरीजों के परिवार वाले तो आज तक उनके साथ बैठकर खाना ही नहीं खा रहे। इसलिए इस अध्ययन के नतीजे काफ़ी महत्वपूर्ण हो सकते हैं।
Subscribe our channel and press the bell icon for more updates.